हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। आज हम बात करेंगे HCC की, और कल भी इसके ऊपर हमने बात की थी और कल काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला था आपका, इसीलिए जो है आज भी इसके ऊपर हम वीडियो बनाएंगे। साथ ही साथ जो भी लोग नए हैं, पहले आप हमारा वो वीडियो ज़रूर देखिए, जैसे कि मैंने यहाँ पर बनाया था, ये आप देख सकते हैं, ये वीडियो कल का क्लियरली मैंने इसके अंदर क्या बोला था, बिल्कुल वहीं पर जो है आज इसने रजिस्टर लिया है पच्चीस रुपये बीस पैसे। हालांकि कल इसके अंदर अपर सर्किट था फ्रेंड्स, कई लोग इसके अंदर बोल रहे थे कि आज भी जो है ये अप, अपर सर्किट लगाएगा, लेकिन बीच बीच में मैंने बोला था कि रजिस्टेंट का सामना भी करना पड़ेगा। क्लियरली मैंने बोला था चौबीस से पच्चीस रुपये का जो जोन है ये एक जो है छोटा रजिस्टेंट इसके लिए बन सकता है। बिल्कुल वही हुआ है फ्रेंड्स, पच्चीस रुपये बीस पैसे से घटकर सीधा तेईस रुपये पचास पैसे तक आया है। काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर जो है एक मुनाफा वसूली आई। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए जो भी लोग नए हैं और साथ ही साथ अगर आप इसके अंदर डेली अपडेट चाहते हैं तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब जरूर कर ले, अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो सब्सक्राइब किए बगैर न जाए। साथ ही साथ कल मैंने बोला था कि ये जो है थर्टी रुपीज़ तक जो है जा सकता है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ थर्टी रुपीज़ तक जा सकता है, लेकिन अगर ये थर्टी को भी क्रॉस करेगा तो मतलब कि ये चालीस रुपये तक भी जा सकता है। टेक्निकल चार्ट के ऊपर देखें तो वही संकेत दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पर टाइम लग सकता है और यहाँ पर बात हो रही है पॉसिबिलिटी की। और यहाँ पर आगे हम देखें उससे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँ कि ये तो कल का वीडियो है, अच्छा खासा आपका जो है प्यार मिला, यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं। और तीस रुपये के आसपास का टारगेट भी यहाँ मतलब कि वहाँ पर जा सकता है, ऐसा यहाँ पर बोला था। बीस रुपये के ऊपर था जब ये एक महीने पहले, तब भी मैंने बोला था कि एक्सपर्ट ने इसके ऊपर जानकारी दी थी कि एक्सपर्ट, एक्सपर्ट ने दिए हैं बड़े इसके टारगेट। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पहला टारगेट हमारा अचीव हो चुका है चौबीस रुपये, तीस रुपये और चालीस रुपये। यहाँ पर आप क्लियरली इसको जो है देख सकते हैं, चौबीस रुपये, तीस और चालीस रुपये। उसके बाद वहाँ तक मतलब कि जा सकते हैं, मैंने बोला था। यहाँ पर चार महीने पहले की बात है, ये तीनों शेयर आप देखिए, HCC तब साढ़े बारह रुपये के करीब था, I R F C पच्चीस रुपये पचास पैसे के ऊपर था और I R C F नब्बे के ऊपर था। आर सी एफ की बात करें तो वो भी जो है पचास रुपये के करीब, तो ये भी जो है ऑलमोस्ट डबल हो चुका है चार महीने में ही। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर ले फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं तो एक बार हमारा चैनल विजिट जरूर करें। डेली जो है हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हैं और उसके अंदर भी आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, एक बार विजिट जरूर करें। आर सी एफ की बात करें तो इसके अंदर भी इसने भी एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस रुपये तक का जो है हाई बनाया था, अभी एक सौ चौदह रुपये का प्राइस है, इसके अंदर भी पच्चीस तीस परसेंट के आसपास की जो है तेज़ी देखने को मिली है। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए I again request क्योंकि हम डेली एक जो है शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं, कुछ लॉन्ग वीडियोस भी, और अदानी ग्रुप के ऊपर तो हम डेली अपडेट लाते रहते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना हमारे चैनल को। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ये देखना बनता है कि इसके अंदर जो है चल क्या रहा है। तो कल की अगर बात करें तो यहाँ पर नीचे में ये जो आखिरी की कॉलम है ये जो है डिलीवरेबल डेटा है एनएससी का, और यहाँ पर अब थोड़ा सा मैं आपको जूम कर दिखाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कल के दिन जो है ट्रीमेंडस वॉल्यूम इसके अंदर रहा। ज़रा डिलीवरी वॉल्यूम देखिए इसका, ये आखिरी कल का दिन है, ग्यारह करोड़ बहत्तर लाख शेयर की जो है डिलीवरी उठी है इसके अंदर, और ये तेईस चौबीस रुपये इसके आसपास का प्राइस है। तो आप खुद इसके अंदर कैलकुलेशन कर सकते हैं कि इतनी छोटी कंपनी में इतना बड़ा इसके अंदर जो है डिलीवरी उठी है, तो कोई ना कोई इसके अंदर जो है बाय कर रहा है। और साथ ही साथ अगर आप यहाँ से लेकर कल भी हमने बात की थी कि जब ये उन्नीस रुपये से बीस रुपये के आसपास था, बीस इक्कीस रुपये, तभी इसके अंदर जो है वॉल्यूम शुरू होना, एक्यूमुलेशन होना स्टार्ट हो गया था। अच्छा खासा डिलीवरी वॉल्यूम था, साढ़े तीन करोड़, तीन करोड़ और यहाँ पर दो करोड़। और उसके बाद कल तो जो है कमाल ही कर दिया, साढ़े ग्यारह लाख के आसपास का डिलीवरी उठी, सॉरी साढ़े ग्यारह करोड़ की डिलीवरी उठी। और आज की बात करें अब तक के कारोबार की, अभी साढ़े ग्यारह बजे के आसपास का टाइम हुआ है, तो आज भी चार करोड़ और बत्तीस लाख की जो है यहाँ पर डिलीवरी उठी है। और परसेंटेज ज़रा देखिए फिफ्टी परसेंट है। और अभी इसके ऑर्डर्स की बात करें तो सेलर्स जो है थोड़ा सा ज़्यादा दिख रहे हैं बायर्स के मुकाबले, लेकिन ये सिनेरियो तो हमेशा जो है चेंज होता रहता है। अभी लाइव मार्केट चल रहा है, चौबीस रुपये पच्चीस पैसे के आसपास का प्राइस चल रहा है। और साथ ही साथ एक मैं आपको बता दूं कि तीस अगस्त की दिन जो है वो तारीख याद रखना, तब इसकी एजीएम है, एनुअल जनरल मीटिंग। ये जो है इसके कल ही अपडेट आया था, आप देख सकते हैं नौ अगस्त को। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये ये यहाँ पर ये अपडेट है वेंसडे, बुधवार को तीस अगस्त को जो है इसकी एजीएम है, तो त, वो दिन जो है आप याद रखिएगा। और इसके ऊपर साथ ही साथ फ्रेंड्स पूरा वीडियो ज़रूर देखिए सबसे पहले। और यहाँ पर अभी देखें तो इसके हम फंडामेंटल एनालिसिस भी करेंगे कि फंडामेंटल कैसे है वो इस हम वीकेंड में, तो तब तक के लिए वो भी सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे फंडामेंटल कंपनी कैसी लगती है। अभी इस वीडियो के अंदर जो है हम टेक्निकल चार्ट के ऊपर बात करेंगे। आगे देखते हैं इस चार्ट क्या कहता है। इससे पहले भी जब इसके ऊपर हम जो है डेली वीडियो लाते थे तब भी जो फिर जो है शेयर थोड़ा सा ठंडा पड़ गया था। तब भी मैंने बोला था कि शेयर के अंदर अगर फंडामेंटली बात करें तो वो समझने की ज़रूरत है कि इसके बारे में हम वापस जो है कल या परसों चर्चा करेंगे। कंपनी जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, कंपनी के पास काम की थोड़ी सी कमी थी, इसके पास ऑर्डर बुक जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी। अभी जो है फिलहाल इसके ऊपर कितने ऑर्डर्स मिले उसके बारे में हम वापस बाद में चर्चा करेंगे। बाकी इसका जो फंडामेंटल है वो काफ़ी एक्चुअली स्ट्रॉन्ग है, लेकिन काम काम की थोड़ी सी कमी थी, इसी वजह से जो इसका प्रॉफिट और रेवेन्यू जो है वो ज़्यादा नहीं आ रहा था। हालांकि इस बार जो इसका प्रॉफिट आया वो जो है ये कंपनी लॉस में से प्रॉफिट में आई थी पिछले जून क्वार्टर महीने में, और साल दर साल इस जून क्वार्टर महीने की अगर बात करें तो थोड़ा बहुत जो इसको प्रॉफिट हुआ था। साथ ही साथ अभी देखें क्योंकि पूरा बाजार चढ़ा है और इसने जो है एक ब्रेकआउट दिया है, और ये भी अगर देखें तो मल्टी ईयर ब्रेकआउट भी इसको कह सकते हैं, वो हम आगे देखेंगे। ये फिलहाल पंद्रह मिनट का चार्ट है, तो ये अभी देखें तो परसों का दिन, ये कल का दिन जो कि अच्छी खासी तेज़ी रही। परसों के दिन जो है एकदम ठंडा पड़ा था, कंसोलिडेशन हो रहा था, कल इसके अंदर जो है अचानक से तेज़ी आई। और इसके पीछे एक रीज़न भी है, एक रूमर्स है जिसके बारे में मैं अभी बात नहीं करना चाहूँगा बिकॉज कि ये रूमर्स है अभी, उसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। लेकिन ये वीडियो को जो है आप याद ज़रूर रखिएगा क्योंकि वो रूमर्स क्या है अभी फ़िलहाल मैं नहीं बताना चाहता। यहाँ पर अभी देखें तो जैसे कि यहाँ आज के दिन की बात करें तो सीधा चौबीस पच्चीस रुपये का एक हाई बनाकर अभी ये चौबीस रुपये के आसपास यहाँ काम कर रहा है। यहाँ पर ये वीकली चार्ट है इसका, तो वीकली चार्ट के ऊपर अभी जब हम देखेंगे तो यहाँ पर जैसे कि कल भी आपने बात की थी कि कप एंड हैंडल का यहाँ पर पैटर्न बना है और यहाँ पर इसका जो ब्रेकआउट जोन है इसने ऑलरेडी ब्रेकआउट दे दिया है जो कि बाईस रुपये के आसपास का था। और कई लोग मुझे इसके अंदर पूछते हैं कि क्या नई बाइंग इसके अंदर कर, करनी चाहिए, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप थोड़ा सा देखिए, जो लोग इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं ये वीडियो उनके लिए है। अगर आप नई बाइंग करना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आप ट्रेड लेते हैं तो स्टॉप लॉस का इस्तेमाल ज़रूर करें। और इसके अंदर अभी जो है स्टॉप लॉस थोड़ा सा डीप लेना पड़ेगा अगर आप नई बाइंग करते हैं तो बीस रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस लेना पड़ेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा अभी, क्योंकि ये चौबीस रुपये का प्राइस है तो थोड़ा सा डीप है। वैसे छोटा ट्रेड लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस का इस्तेमाल जरूर कर, आप कर सकते हैं। यहाँ पर फिलहाल बाकी आप चाहे तो थोड़ा सा वेट भी कर सकते हैं, लेकिन जो लोग इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं वो क्या कर सकते हैं, तो वो लोग ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रख सकते हैं। जैसे कि अगर आपकी बाइंग प्राइस, ये एग्जाम्पल है, पंद्रह रुपये है और उसके बाद अगर ये अभी ये चौबीस पच्चीस रुपये का हाई बनाया और बाई चांस ये बीस रुपये को तोड़ता है तब आप चाहे तो निकल सकते हैं इस तरीके से। इसको कहते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। फिलहाल हम देखें तो इसका प्राइस कहाँ पर जा सकता है, तो वो भी मैंने कल भी इसके अंदर डेफिनेशन दिया था इसका कि मुझे ऐसा लग रहा है कि जो कप एंड हैंडल होता है उसका जो लो होता है और उसका जो हैंडल का हाई होता है उनके बीच का जो गैप होता है, अगर टेक्निकल चार्ट के ऊपर बात करें तो जब ब्रेकआउट होता है तो उसी उतने ही रुपए की जो है तेज़ी की पॉसिबिलिटी रहती है। यहाँ पर बात हो रही है पॉसिबिलिटी की। तो यहाँ पर जैसे कि ये बारह रुपये साठ पैसे के आसपास का लो बनाया था, ऊपर में बाईस रुपये के आसपास का ये हाई है, तो तकरीबन नौ से दस रुपये के आसपास की यहाँ पर जो है ये गैप है। और उसी वजह से अगर ये बाईस रुपये को क्रॉस करे तो मतलब कि ये अट्ठाईस से, कल भी मैंने बोला था अट्ठाईस रुपये से लेकर तीस रुपये तक जाने की इसकी संभावना है और हो सकता है कि तीस रुपये से ऊपर भी जाए। और अब मंथली चार्ट देखते हैं कि चालीस रुपये तक जाने की संभावना क्यों लग रही है। तो सबसे पहले तो ये मंथली चार्ट है। एक चीज़ कल भी हमने यहाँ पर बात की थी कि ये इसके अंदर जो है एक तेज़ी का चैनल चालू है कहीं ना कहीं। आप देख सकते हैं कि जैसे कि ये ऊपर जाता है, फिर कंसोलिडेशन होकर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे जाता है, फिर ऊपर, और सभी शेयर, ज़्यादातर शेयर ऐसे ही ऊपर जाते हैं या फिर नीचे आते हैं। बीच बीच में प्रॉफिट बुकिंग भी आती रहती है, क्योंकि कई ट्रेडर्स अगर देखें तो कोई लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स होते हैं, कोई शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स होते हैं। और ये मंथली चार्ट है फ्रेंड्स, जैसे कि कल ही हमने देखा था कि इसके पहले अगर देखें तो इसने जो है बाईस रुपये का हाई बनाया था। ये हायर हाई की सिचुएशन यहाँ पर बनी हुई है। और अब मुझे ऐसा लग रहा था कि ये चौबीस से पच्चीस रुपये तक जाएगा और ये बिल्कुल गया भी, यहाँ पर इसने एक हाई भी बनाया। तो अब ये पॉसिबिलिटी है कि थोड़ा सा ये इसके अंदर थोड़ा कंसोलिडेशन हो, फिर इसके अंदर तेज़ी आई, या फिर जो है यहाँ से डायरेक्ट भी तेज़ी आ सकती है। और अगर जो रूमर्स है वो सही होगा तो जो है इसके अंदर और भी तेज़ी आ सकती है। फिलहाल हम देखें ये इसका मंथली चार्ट है और रूमर्स की मैं जब बात कर रहा हूँ उसका मतलब ये है कि अगर रूमर्स अगर सही साबित होगा तो जो है हो सकता है कि मतलब कि जल्दी ही इसके इसके अंदर तेज़ी आए, बाकी थोड़ा सा वक्त लग सकता है ऐसा मुझे लग रहा है। फिलहाल देखें तो ये मंथली चार्ट के ऊपर तीस रुपये तक की अगर बात करें, जैसे कि यहाँ पर इसने ब्रेकआउट सा दिया, बाईस रुपये को क्रॉस किया, और यहाँ पर जब इसके अंदर तेज़ी आ रही थी और जब ये गिरावट आ रही थी तब तीस रुपये के आसपास, अट्ठाईस से तीस रुपये के आसपास जो यहाँ पर आप देख सकते हैं वहाँ तक का इसने एक सपोर्ट लिया था। तो अब नेक्स्ट जो है इसका अंदर अगर ये ब्रेकआउट हुआ है तो ये यहाँ एक इसका जो है एक रजिस्टेंस फेस कर सकता है। तो ये तो मंथली चार्ट की अगर बात करें और साथ ही साथ यहाँ पर इसने एक सपोर्ट लिया था, और अगर रजिस्टेंट की बात करें तो वो जो है दो बार रजिस्टेंट इसने यहाँ पर लिया था जो कि चालीस रुपये के करीब करीब का भाव है। तो अगर ये तीस रुपये को भी क्रॉस करता है तो जो है ये यहाँ तक चालीस रुपये तक भी जा सकता है। और जैसे कि यहाँ पर ये लंबा चार्ट है, ये भी मंथली चार्ट ही है लेकिन काफ़ी लंबा है, आप देख सकते हैं। अगर इस ट्रेंड लाइन को आप देखें तो जैसे कि ये लोअर हाई की सिचुएशन बन रही थी, यहाँ पर जो है इसने एक ब्रेकआउट दिया है और इसका यहाँ पर देखें तो साफ साफ ये चालीस रुपये के करीब करीब जो है इसने हाई बनाया था, एक बाउंस बैक आया था, मतलब कि जब ये नीचे आया ऊपर आया, फिर दो बार जो है यहाँ पर चालीस चालीस रुपये तक के जो है इसने हाई बनाए थे। तो अब यहाँ पर ये ब्रेकआउट हुआ है, थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाए तो ये जैसे कि आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं, अगर ये ब्रेकआउट हुआ है तो पॉसिबल है कि ये जैसे कि यहाँ पर जो इसने हाई बनाया था उसी लेवल के आसपास ये पहुँच सकता है, लेकिन वहाँ पर जाने में इसको टाइम लग सकता है फ्रेंड्स। और साथ ही साथ बीच बीच में रेजिस्टेंस का सामना भी करना पड़ सकता है, जैसे कि आज ही ये सामना किया पच्चीस रुपये का रेजिस्टेंस का। और मैंने क्लियरली कल का वीडियो आप देखें ज़रूर, एक बार आप देख सकते हैं वो वीडियो कल मैंने क्या बोला था। जो भी लोग नए हैं, जो कल का वीडियो देखा उनको तो पता ही होगा कि पच्चीस रुपये के ऊपर साफ साफ मैंने बोला था, और पच्चीस रुपये से तेईस रुपये पचास पैसे इतना मतलब कि गिरावट गिरावट नहीं बल्कि ये प्रॉफिट बुकिंग है पाँच से सात परसेंट की। तो ये कुछ छोटी मोटी बात नहीं है। और वो भी उस टाइम के ऊपर जब यहाँ पर आगे देखे तो इसने जो है एक अपर सर्किट लगाया दिया था बीस परसेंट का, वो भी कल कोई सेलर्स नहीं थे, लेकिन आज अचानक मतलब कि पच्चीस रुपये के आसपास थोड़े से प्रॉफिट बुकिंग आई। और ये चीज़ होती भी है, उसका रीज़न भी है क्योंकि जिसने यहाँ पर बाइंग की होगी, यहाँ पर बाइंग की होगी, जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स होते हैं वो जो है सेल करने आ जाते हैं, तो ऐसा चलता रहता है। और यहाँ पर जो है सारे के सारे सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है आप नोट करके रख सकते हैं। यहाँ पर अभी इसका शॉर्ट टर्म की बात करें तो सपोर्ट और रजिस्टर हम देखते हैं, जैसे कि हमने पहले ही बात की, एक तो बीस रुपये और उससे भी पहले अब जो है इसका सपोर्ट जो है वो इक्कीस रुपये, इक्कीस से बीस रुपये अभी देखें तो ये एक स्ट्रॉन्ग इसके लिए सपोर्ट बन गया है। और अगर रजिस्टेंस की बात करें तो सबसे पहले तो यही रजिस्टेंस है पच्चीस रुपये, उसके बाद देखें तो एक जोन है अट्ठाईस रुपये का। तो ये इन द शॉर्ट टर्म के लिए अभी देखें तो अब ये एक रेंज बनी हुई है, सबसे पहले पच्चीस रुपये और उसके बाद सीधा सीधा अट्ठाईस रुपये नहीं बल्कि छब्बीस रुपये और पचास पैसे से लेकर अट्ठाईस रुपये का जो जोन है, अब नेक्स्ट इसका जो है रजिस्टेंस ये हो सकता है। और उसके बाद तीस से अट्ठाईस से तीस रुपये और उसके बाद अगर उसको क्रॉस करता है तो ये चालीस रुपये तक जा सकता है, लेकिन वहाँ पर जाने में वक्त लग सकता है। तो ये सभी के सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है आप नोट करके रख सकते हैं। और अगर फ्रेंड्स आपकी अगर इसके अंदर होल्डिंग है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नीचे में सब्सक्राइब का बटन है उसको ऑन करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर ले। और हमारे दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखें, डेली शॉर्ट वीडियो हम अपलोड करते हैं, एक बार शॉर्ट वीडियोस हमारे ज़रूर देखें, इसके अंदर भी आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। और आज के वीडियो में इतना ही, अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स, लाइक किए बगैर न हो जाए, शेयर करें और हमारे चैनल को ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.